हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम दो बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियां शेयर करने वाले हैं। पहली देखिए खुशखबरी है, JCO/OR के लिए 400 करोड़ रुपए हुए जारी। इसके लिए देखिए CGDA में बनाया गया एक वार रूम, ताकि सभी JCO/OR की जो बकाया राशि है वो उनको मिल सके। सेना और CGDA की बड़ी पहल। और दूसरी न्यूज़ है इंडियन नेवी से, जहां पर 48 रिक्रूट ट्रेनीज को सर्विस से डिसमिस कर दिया गया। ये भी एक बहुत बड़ी खबर है, जानेंगे विस्तार से अपने इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और हाँ, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखिए एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि एंड तक आपको बहुत सी ऐसी जानकारियां हैं जो मिलने वाली हैं, तो कोई भी जानकारी स्किप ना करें, क्योंकि बाद में आपके कमेंट्स आते हैं कि ये बात तो आपने बताई नहीं, फिर मैं उनको मैसेज करता हूं कि देखिए आपने वीडियो सही से नहीं देखा है, आप सही से देखिए। तो वीडियो को बिना रुके हुए, बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना है। देखिए, AFT में शिक्षा में अर्हता प्राप्त करने में विफल रहने पर भारतीय नौसेना द्वारा 48 ट्रेनीज को बर्खास्तगी को बरकरार रखा। इंडियन नेवी ने 48 ट्रेनीज को जो आर्टिफिशियल अप्रेंटिस के लिए सेलेक्ट हुए थे, उनको ट्रेनिंग के दौरान अपने एकेडमिक्स में फेल हो जाने की वजह से, जो वहाँ पर टेस्ट होते हैं, एग्ज़ाम्स होते हैं, उसमें बार-बार फेल होने की वजह से उनको सर्विस से डिसमिस कर दिया। वो चले जाते हैं फिर माननीय AFT में। AFT भी देखिए इस चीज़ को मानती है कि देखिए अगर वहाँ पर आप ट्रेनीज़ हैं तो ट्रेनीज़ को डिसमिस करने का हक, अगर आप उसी एग्ज़ाम में फेल हो जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको ज़रूरी है टेक्निकल चीज़ों को जानना, और अगर आप उनको पास नहीं कर पा रहे हैं तो देखिए उनके पास पूरा अधिकार है कि वो आपको डिसमिस कर सकते हैं। यह एक स्वीकृत तथ्य है कि नौसेना एक लड़ाकू बल है और राष्ट्र की सुरक्षा के लिए अत्याधुनिक उपकरणों को संभालने की तकनीकी क्षमता आवश्यक है। न्यायाधिकरण के न्यायमूर्ति राजेंद्र मेनन और लेफ्टिनेंट जनरल सीपी मोहंती की पीठ ने फैसला सुनाया। यह उन जो ट्रेनीज को रखने का जोखिम नहीं उठा सकता है जो प्रशिक्षण के दौरान तकनीकी विषयों में उत्तीर्ण नहीं हो सकते हैं। यानी नेवी के बारे में बताया, देखिए ऐसे व्यक्ति को रखने में, ऐसे एम्प्लॉय को रखने में यहाँ पर कैसे जोखिम है जो ट्रेनीज के दौरान अपने प्रशिक्षण को जो है पास नहीं कर सकते हैं। ये देखिए पूरी का पूरा मामला जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें मैं ज़्यादा समय जो है नहीं लगाऊंगा। देखिए उन्होंने ये भी बोला कि देखिए हमें वैकल्पिक ट्रेड्स में कोई ऐसी ट्रेड दे दीजिए जो नॉन टेक वाली हो, तो देखिए इस पर भी देखिए यहाँ पर कहा बेंच ने अगर वैकल्पिक ट्रेड में ऐसी कोई रिक्तियाँ नहीं हैं तो केवल एक कल्याणकारी उपाय की वेलफेयर मेजर्स के लिए आपको वो ट्रेड दे दें। ये देखिए पूरी तरह से जो है इससे फोर्स की एफिशिएंसी जो है कम हो जाएगी। अब चलते हैं बड़ी खबर पर। जैसा ही आप देख सकते हैं, सेना CGDA के तालमेल से JCO/OR के लंबित बकाये 400 करोड़ रुपए जारी करने में मदद मिली है। 400 करोड़ रुपए जो है बकाया थे JCO का, जिसमें काफ़ी ऑब्जर्वेशंस लगी हुई थी, उनको क्लियर करने के लिए CGDA और indianarmy ने काफ़ी जोर लगाया और फाइनली वो सारे राशि जो है निकल चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सेना के सूत्रों ने बताया कि सेना मुख्यालय और CGDA ने दावों के मामलों को निपटाने के लिए अखिल भारतीय स्तर पर अभियान चलाया। यहाँ पर बताया गया था, देखिए आज ही की न्यूज़ है कि JCO/OR के 400 करोड़ रुपए लंबे समय से लंबित दावों को बल और CGDA की संयुक्त पहल से निपटाया गया। ये दावे देखिए एचआरए को लेकर थे, सीए को लेकर थे, वेतन निर्धारण के मामले थे, ऐसे मामले थे जिनमें कुछ ना कुछ ऑब्जर्वेशंस था और वो पैसा अटका हुआ था। सूत्रों ने बताया कि सेना मुख्यालय और CGDA ने दावों के मामलों को निपटाने के लिए काफ़ी बड़ा अभियान चलाया, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। CGDA में एक वार रूम स्थापित किया गया था ताकि मामलों की बारीकी से निगरानी की जा सके, जिससे जो है JCO/OR को काफ़ी बड़ा फायदा हुआ है। उन्होंने कहा कि CGDA के नेतृत्व में इस महीने की शुरुआत से ही आउटरीच शुरू हुई, जिसमें देश के सभी 48 PAO वेतन और खाता कार्यालयों में शिविर आयोजित किए गए। उन्होंने बताया कि इसी तरह भारतीय सेना ने सभी मामलों की प्राथमिकता के आधार पर निपटाने के लिए अपने रिकॉर्ड कार्यालयों को सक्रिय कर दिया है। रिकॉर्ड ऑफिस ने भी देखिए यहाँ पर बहुत अहम भूमिका निभाई है। सेना में रिकॉर्ड कार्यालयों दावों की सत्यता के लिए जांच करने के लिए जिम्मेदार हैं, जबकि सत्यापित दावों को अंततः वेतन और लेखा कार्यालयों द्वारा मंजूरी दी जाती है। अगर हम बात करें तो देखिए जो सत्यापित करने होते हैं, सत्यता जांच करनी होती है, वो रिकॉर्ड का काम है, और उसके बाद जो पैसे का काम है, लेखा कार्यालय का काम है, वो देखिए PAO करते हैं। यहाँ पर भारतीय सेना को JCO/OR से बड़ी संख्या में शिकायतें मिल रही थी कि हमारे भैया जो भी क्लेम्स हैं उनमें ऑब्जर्वेशन सही है और हमारे जो भी पेंडिंग्स हैं सारे के सारे जो क्लेम्स हैं। एक अधिकारी ने कहा कि यह मुद्दा CGDA के साथ उठाया गया और CGDA शिकायत ने एक अभूतपूर्व कदम में भारतीय सेना के साथ पूर्ण तालमेल में तेजी से काम किया और अपने PAO के माध्यम से एक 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 करके सभी मामले का विश्लेषण किया। और देखिए यहाँ पर आप देखिए लास्ट में जो जानकारी देखने को मिल रही है कि 400 करोड़ रुपए का जो बैलेंस बकाया था, जो क्लेम्स पेंडिंग थे, वो सभी क्लेम्स जो है भारतीय सेना के जो हैं जारी कर दिए गए। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है। अगर आप भी इससे लाभान्वित हुए हैं या होने वाले हैं तो देखिए आपको पता है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।